जैन साथियों नमस्कार। बात करेंगे SSC भर्ती दो हज़ार अठारह के बारे में। आप लोग बताइए कि SSC भर्ती दो हज़ार अठारह की second list आनी है, तो इसका जो लेटेस्ट अपडेट क्या है उसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। और जो मैंने कोर्ट आरटीआई लगाई थी उस आरटीआई का जो जो रिप्लाई है वो क्या आया था उसके बारे में डिटेल से बात करेंगे। और जब second list आएगी तो उस लिस्ट में किसका किसका नाम आएगा, ये सभी चीज़ें आपको ए टू जेड जानकारी मिलने वाली है। बस आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर अगर आप लोग नए हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, जिससे आपको SSC भर्ती 2018 से रिलेटेड कोई भी जानकारी हो तुरंत तक आप तक पहुंच जाए। तो आपको मैंने बताया था कि मैंने एक आरटीआई लगाया था, वो आरटीआई लगाई थी लगाई थी चार आठ दो हज़ार तेईस को, मतलब कि अगस्त में मैंने आरटीआई लगाया था, जो पब्लिक अथॉरिटी असम राइफल को मैंने आरटीआई लगाया था। तो जो इसका स्टेटस है आप लोग खुद ही देख लीजिए, क्योंकि इसका स्टेटस मैं कई बार दिखा चुका हूँ, लेकिन अभी तक इसका स्टेटस सरकार ने बदला नहीं है। ठीक है, मतलब कि इसमें तो मतलब बता दिया गया है कि requested physical transfers to other public authority, मतलब कि रिक्वेस्ट अदर पब्लिक अथॉरिटी को दे दी गई है, वो अपना काम करेगी, लेकिन अभी तक कोई इसका स्टेटस नहीं है, मतलब कि सरकार कोई अपडेट देना नहीं चाहती है। तो लास्ट जो अपडेट आया था वो सात आठ दो हज़ार तेईस को आया था। तो इसमें आप लोग देख सकते हो कोई जवाब नहीं आया है, लेकिन आप लोगों को हिम्मत नहीं हारना है, बस आपको कोर्ट में आपका मामला है और शायद बीस या बाईस तारीख को आपकी सुनवाई है। तो आपकी जो सुनवाई है इसी सुनवाई में साथियों जो मामला है वो अगली जो डेट लगी थी उसमें बताया गया था मामला जो है वो सुरक्षित रख लिया गया फैसला। तो हो सकता है जो नेक्स्ट आपकी हियरिंग है उसी में आपका फैसला सुना दिया जाए और आपकी second list भी जारी कर दी जाए। तो आप लोग बताएं कि आने वाले नवंबर तक साथियों SSC में लगभग चौरासी हज़ार पदों वैकेंसी आपकी आने वाली है। तो उसकी अगर आप लोग तैयारी करते हो तो मैं एक बुक सजेस्ट करूँगा जो कि है चक्षु प्रकाशन की। इस बुक का आप लोग प्रोमो देख लीजिए कितनी बढ़िया बुक है। इस बुक से मैं खुद ही तैयारी करता हूँ और इसमें बुक में साथियों जो सेट लगाए जाते हैं वो एकदम जैसे आपको एग्ज़ाम देने जाते हो हाल में कंप्यूटर पे, वैसे एकदम से आपको फीलिंग आएगी। और इसकी जो स्टडी गाइड है इसके साथ साथ आप लोग इसके PRACTICE SET लगा सकते हो और इसके PRACTICE SET एकदम से सॉलिड है। अगर आप इसके दस से पंद्रह PRACTICE SET लगा लोगे तो आप आसानी से SSC भर्ती 2024 की जो वैकेंसी है उसका एग्ज़ाम क्लियर कर सकते हो। ठीक है, तो अगर जब second list आपकी आएगी तो उसमें किस बच्चे का सिलेक्शन होगा, मैं आपको बता दूं कि जो बच्चे मेरिट में छट गए थे पहले मेरिट में, उनका सिलेक्शन इस लिस्ट में नहीं होगा। ठीक है, जिन्होंने केस किया था, जिनके एक दो नंबर से रह गए थे जो, उनका इस लिस्ट में सिलेक्शन होगा। ठीक है, आप लोग निश्चिंत रहिए, जि, जिसका भी सिलेक्शन हो आप लोग सभी लोग सपोर्ट हो काम करिए, क्योंकि अगली बार भी तो आपका भी नंबर आ सकता है। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।